Hi my sweet friends, कैसे हो आप सभी? I hope अच्छे होंगे। मैं हूं Preet tiwari, मेरे चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज आप लोग को मेरा नया I look दिख रहा होगा, ये मैंने कैसे बनाया है आपको वीडियो में देखने देखने को मिलेगा। मैं free online beauty parlour course आ, सब कुछ बता रही हूँ स्टेप बाय स्टेप, तो आप प्लीज़ कोई भी वीडियो स्किप मत कीजिएगा। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ मेरी और भी वीडियो चेक कर लीजिएगा, और आपको रोज़ अलग अलग न्यू टाइप की वीडियोस देखने को मिलेंगी, पार्लर से रिलेटिव न्यू न्यू जानकारी मिलने को देखने को मिलेगी मेरे चैनल पे। तो जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मेरे प्यारे दोस्तों को मिल जाए। और ये वाला लुक मैंने कैसे क्रिएट किया है ये आपको वीडियो में देखने को मिलेगा। तो कैसे बनाया है आप भी देख के ट्राई ज़रूर कर लेना। होली पे ये वाला लुक आप बना सकते हो, बहुत ही प्यारा लगेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, जब भी आप Eye makeup स्टार्ट करते हो तो आपको Eye makeup के लिए आईज को आई का बेस तैयार करना बहुत ही ज़रूरी है। उसके लिए आपको क्या करना है, कंसीलर लेना है। कंसीलर कोई भी ब्रांड का ले सकते हो आप। आजकल बहुत से अच्छे अच्छे ब्रांड्स हैं मार्केट में, जैसे Lakme, Mac, L'Oreal, Seven Seas, सारे कंसीलर बहुत अच्छे हैं। लिक्विड कंसीलर सबसे अच्छा है, मैक का लिक्विड कंसीलर बहुत ही अच्छा है, बहुत अच्छा कवरेज देता है, बहुत ही अच्छा सा लुक आता है उससे। और कोई भी लिक्विड कंसीलर ले लो, उसके बाद वाटर प्रूफ ही लेना। और एच डी कंसीलर बहुत बेस्ट रहता है, एच डी भी बहुत अच्छा है। तो आप कोई जो भी आपको अच्छा लगे वो आप ले लो। मैंने यहाँ पे मैक सेवन सीज का कंसीलर लिया था। उसके बाद मैंने अपने आईब्रो के नीचे इस तरीके से लगा के अच्छे से कंसीलर को ब्लेंड कर लिया। ब्लेंडिंग का खास ध्यान रखिए मेकअप में, जितनी अच्छी ब्लेंडिंग होगी उतना अच्छा आपका मेकअप होगा। और जब आप कंसीलर करते हो तो आपका आई बेस बहुत अच्छे से आ जाता है। अगर आप कंसीलर नहीं लगाओगे तो आपका Eye makeup अच्छा नहीं लगेगा। कंसीलर से क्या होता है, आपका जितना भी डार्क एरिया होता है वो सब अच्छे से अच्छे से इक्वल दिखने लग जाता है स्किन टोन के तरह। तो मैंने यहाँ पे कंसीलर लगा लिया। उसके बाद से अपने फेस, अपने आईज़ को, कंसीलर को कॉम्पैक्ट पाउडर से सेट कर लेंगे। और Eye makeup में सबसे मेन पार्ट होता है आईब्रो बहुत अच्छे से फील होना चाहिए। तो आईब्रो फील करने के लिए आप पेंसिल और पेंसिल भी पेंसिल आईब्रो पेंसिल यूज कर सकते हो, जेल आईलाइनर और वो आई शेडो पैलेट में से ब्लैक कलर का आई शेडो, बहुत सारी चीज़ें हैं आई आईब्रो को फील करने के लिए आजकल मार्केट में अवेलेबल है। मैंने यहाँ पे आई शेडो पैलेट में से ब्लैक कलर का, ब्लैक और ब्राउन कलर का कॉम्बिनेशन मिक्स करके आप आईब्रो को फील करो। पूरा ब्लैक लेने से थोड़ा सा हमारा आईब्रो बहुत डार्क डार्क दिखने लगता है, तो आप, आप हल्का ब्राउन मतलब डार्क ब्राउन कलर का आई शेडो यहाँ पे लेके ब्लैक कलर का भी ले सकते हो। उसके बाद से आप थोड़ा सा ब्राउन उस पर अप्लाई कर दो तो अच्छे से आपका आईब्रो का कलर आ जाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हो मैंने अपने आईब्रो को फील किया है थोड़ा सा चौड़ा चौड़ा सेट देते हुए। ओके, तो सेम आईब्रो, दोनों आईब्रो एकदम सेम होना चाहिए। तो इसी तरीके से आपको दूसरी तरफ भी आईब्रो को फील कर लेना है। उसके बाद आप आईब्रो के जस्ट नीचे हाइलाइटर यूज करोगे। हाइलाइटर से क्या होता है, आपका Eye makeup बहुत अच्छा दिखता है और आई भी आईज भी दबी दबी नहीं दिखती है और अच्छा सा उभर के यू एक मस्त सा लुक आ जाता है। तो दोनों आईब्रो के नीचे इस तरीके से मैंने हाइलाइटर अप्लाई कर लिया है।
जो आपने आईब्रो की लाइन बनाई थी उसके जस्ट नीचे आपको इस तरीके से हाइलाइटर अप्लाई कर लेना है। उसके बाद से आप क्या करोगे, अब मेकअप मेकअप बहुत ही ईजी है, आप ज़रूर वीडियो एंड तक देखते रहिए अच्छे से सीखने के लिए। और बहुत ही ईजी है, बहुत ही आराम से आप कोई भी इस मेकअप को क्रिएट कर सकता है। तो मैंने यहाँ पे ब्लू आईलाइनर लिया है, ये सेवन सीज का आईलाइनर है, बहुत ही अच्छा है। मैंने पास ही के दुकान से लिया था, आप इसको ऑनलाइन भी ले सकते हो। तो आपका जो कट क्रीज होता है, पहले नीचे से जैसे आप आईलाइनर लगाते हो वहाँ से आपको इस तरीके से हाफ आइज पे ब्लू आईलाइनर अप्लाई करना है और जहाँ पे आपकी कट क्रीज है वहाँ तक आपको ऊपर से चौड़ाई देते हुए अप्लाई करना है। तो इस तरीके से आपको आईलाइनर को एक अच्छी सी लाइन देते हुए, एकदम इक्वल लाइन होनी चाहिए, पूरा आप कट क्रीज तक भी ले सकते हो। और हाफ आइज पे आपको अप्लाई करना है, पूरा विंग तक आपको ये वाला आईलाइनर अप्लाई नहीं करना है। और एकदम आराम आराम से करिएगा, बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं करना, नहीं तो आपका आईलाइनर बिगड़ सकता है और Eye makeup भी बिगड़ सकता है। ओके, तो इस तरीके से लगाते हुए पूरा ऊपर तक क्रीच जो होती है आपकी क्रीच एरिया तक आपको इस तरीके से आईलाइनर को अप्लाई करना। दोनों आइज पे सेम इस तरीके से आप अप्लाई करोगे। आप चाहो तो पतला भी रख सकते हो, मैंने इसको थोड़ा सा चौड़ा लिया है, मैं इसको और चौड़ा कर दूंगी पहले। तो ये देखिए यहाँ तक आपको अप्लाई कर लेना है। दूसरी आइज़ पे भी सेम इसी तरीके से अप्लाई करना है। जब तक आपको आपकी परफेक्ट लाइन ना मिल जाए तब तक आप इसको अप्लाई करते रहिए। तो ये देखिए दोनों आइज़ पे मैंने इस तरीके से अप्लाई कर लिया है। अब ब्लैक कलर का मैंने यहाँ पे हुड्डा ब्यूटी का आईलाइनर लिया है, स्केच आईलाइनर। इस तरीके से आपको विंग बनाते हुए जहाँ पे आपकी कट क्रीच होती है वहाँ से इस तरीके से अप्लाई करना है और ब्लू वाले आईलाइनर के ऊपर से ले जाते हुए इस तरीके से मिक्स कर देना है और जितना भी गैप वाला एरिया है उसको फील कर लेना है, भर देना है आईलाइनर से इस तरीके से। ओके, वैगिन बेगिनर्स के लिए ये स्केच आईलाइनर बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है, तो आप अगर बेगिनर्स हो तो ट्राई कर सकते हो स्केच आईलाइनर, इजीली आप इसको लगा लोगे। ओके, तो इस तरीके से इन दोनों को मिक्स कर देना है आपस में। सेम इसी तरीके से आपको दूसरी आइज़ पे भी अप्लाई करना है। आईब्रो के लो वाटर लाइन पे भी आपको ये ब्लैक कलर का आईलाइनर अप्लाई करना है आउटर कॉर्नर पे, और इनर कॉर्नर पे आपको ब्लू कलर का आईलाइनर अप्लाई करना है। ओके, तो देखिए इस तरीके से मैंने अप्लाई कर लिया। दोनों आइज पे सेम इसी तरीके से अप्लाई करना है और लो वाटर लाइन पे थोड़ा सा चौड़ा बनाते हुए चौड़ा आईलाइनर लगाना है, पतला नहीं लगाना है। ओके, इस तरीके से अप्लाई करना है।
ठीक है। अब फ्रंट मतलब लो वाटर वाटर लाइन पे फ्रंट तरफ से इनर कॉर्नर से आपको ब्लू कलर का आई आईलाइनर अप्लाई कर लेना है, कुछ इस तरीके से, थोड़ा सा आगे की तरफ से करते हुए। और आप अपने काजल की जगह पे वाइट कलर का काजल यूज़ कीजिए तो बहुत ही बेस्ट लुक आएगा। मैंने यहाँ पे वाइट कलर का काजल यूज़ नहीं किया, मैंने ऐसे ही छोड़ दिया। आपको वाइट कलर का काजल यूज कीजिएगा या फिर ब्लैक भी यूज कर सकते हो, आपकी चॉइस है। तो मैं इसका फाइनल लुक भी दिखा देती हूँ। तो इस तरीके से अप्लाई कर लेना है और अपने फेस का भी मेकअप थोड़ा बहुत कर लीजिए। ये देखिए कुछ इस तरीके का लुक आएगा आपका आइज़ का, कितना प्यारा लग रहा है ना। तो आप इस तरीके से भी इसको छोड़ सकते हो। मैं थोड़ा सा इसमें और भी कुछ करने वाली हूँ, पिंक आईलाइनर एंड पिंक और ग्रे कलर का आईलाइनर लेके फिर से अप्लाई करूँगी, तो आप उसको देख लीजिए। ये वैसे आप ऐसे भी छोड़ दोगे तो बहुत ही प्यारा लुक आ रहा है। तो चलिए पिंक वाला और ग्रे कलर वाला आईलाइनर अप्लाई कर लेते हैं। जो हमारा इनर कॉर्नर है वहाँ पे हम पिंक कलर का इस तरीके से आईलाइनर अप्लाई करेंगे जस्ट ऊपर से, और आउटर कॉर्नर पे ग्रे कलर का आईलाइनर लेके इस तरीके से अप्लाई कर लेंगे। ब्लू आईलाइनर के पास पिंक आईलाइनर और ब्लैक के पास ग्रे कलर का। ओके, तो सेम इसी तरीके से दोनों आईज पे अप्लाई कर लेना है। आप इस पर सिल्वर या फिर वाइट कलर का अप्लाई करोगे तो और भी बेस्ट लगेगा, या फिर थोड़ा सा डिफरेंट कर दीजिए, पिंक वाला ब्लैक के पास कर दीजिए और ग्रे वाला आप ब्लू के पास कर दीजिए तो बहुत अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से पिंक वाला अप्लाई करना है। ओके, तो चलिए फाइनल लुक मैं आपको अभी दिखा देती हूँ अपना। ये मैंने अच्छे से अप्लाई कर लिया है। आप चाहो तो नीचे लो वाटर लाइन पे भी अप्लाई कर सकते हो, बट मैंने सिर्फ ऊपर ऊपर अप्लाई किया है। तो ये है मेरा फाइनल लुक, आप देख सकते हो। ये सारी पिक मैंने ली थी तो आप सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। तो कैसी लग रही है ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो वीडियो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन पर प्रेस जरूर कीजिएगा।
आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, मेरा Eye makeup अच्छा लगा हो, online beauty parlour course में बहुत सारी चीज़ें मैंने बता दिया है, और जो भी ना समझ में आया हो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा ताकि मैं उस पर और भी अच्छे से समझाने की कोशिश कर पाऊँ। तो चलिए वीडियो समाप्त करते हैं। Thank you for joining और thanks for watching. Love you all, take care. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। और ये मेकअप जरूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही प्यारा लगेगा, बहुत ही ईजी है, बहुत अच्छे से समझाया, तो I hope अच्छे से समझ में आ गया होगा। टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। प्लीज़ नहीं समझ में आया तो कमेंट बॉक्स में बता ज़रूर देना।